Nandigram में mamata banerjee की हार को लेकर टीएमसी ने हाईकोर्ट में जाने की तैयारी शुरू कर दी है। टीएमसी की ओर से चुनाव आयोग को भी पत्र दिया गया था, जिसमें Nandigram में रिकाउंटिंग कराए जाने की मांग की थी। टीएमसी की मांग पर आज चुनाव आयोग का बयान भी आ गया। तो क्या कहा है चुनाव आयोग ने और टीएमसी की आगे की क्या है तैयारी, देखिए इस रिपोर्ट में।
पश्चिम बंगाल में टीएमसी को जबरदस्त जीत मिली है। पार्टी की सीटों और वोट शेयर दोनों में ही इजाफा हुआ है, लेकिन mamata banerjee खुद Nandigram में अपना चुनाव हार गई हैं। ममता को हार भले ही मिली हो, लेकिन कल यानी बुधवार 5 मई को वो लगातार तीसरी बार बंगाल के सीएम पद की शपथ लेने जा रही हैं। Nandigram में वोटों की गिनती में ममता हार गई हैं, लेकिन ना तो वो इसे स्वीकार कर पा रही हैं और ना ही टीएमसी। टीएमसी की ओर से रिकाउंटिंग की मांग भी की गई थी, लेकिन चुनाव अधिकारी ने इसे खारिज कर दिया था, जिसके बाद टीएमसी की ओर से बीजेपी पर बड़ा आरोप लगाते हुए कहा था कि बीजेपी के दबाव के कारण Nandigram में रिकाउंटिंग नहीं कराई गई, मतगणना में गड़बड़ी हुई है। टीएमसी ने रिकाउंटिंग को लेकर चुनाव आयोग का भी रुख किया, लेकिन आयोग ने भी साफ कर दिया कि रिटर्निंग ऑफिसर का फैसला ही अंतिम है, Nandigram में रिकाउंटिंग नहीं कराई जाएगी। चुनाव आयोग की ओर से कहा गया है कि Nandigram में गिनती खत्म होने के बाद एक प्रत्याशी के इलेक्शन एजेंट ने दोबारा मतगणना की मांग की थी, जिसे आरओ ने अपने सामने मौजूद तथ्यों को देखते हुए मौखिक आदेश में खारिज कर दिया। इसके बाद परिणाम की घोषणा की गई थी। ऐसे मामले में अब हाई कोर्ट में ईपी दायर करने का ही विकल्प बचता है। यानी साफ है कि टीएमसी को यदि अपनी आवाज उठानी है तो उसे हाई कोर्ट जाना होगा और टीएमसी की ओर से इसकी तैयारी भी शुरू कर दी गई है। टीएमसी नेता पार्थ चटर्जी साफ कर चुके हैं कि Nandigram के चुनाव को हाई कोर्ट में चुनौती दी जाएगी। टीएमसी की ओर से चुनाव आयोग पर भी तल्ख टिप्पणी की गई है। पार्टी की ओर से कहा गया है कि चुनाव आयोग ने पूरे चुनावों में बीजेपी के एजेंट की तरह से काम किया था। DB Live की रिपोर्ट।